This video is sponsored by V-Guard.
तो शुरुआत संजय जी मैं आपसे कर रही हूं, क्योंकि मैंने वोटिंग परसेंटेज बताया, मध्य प्रदेश में थोड़ा सा बढ़ा है, छत्तीसगढ़ में थोड़ा घटा है, राजस्थान में थोड़ा बढ़ा है, मिजोरम की स्थिति भी यही है। तो लेकिन अगर प्रिसाइजली ये तीन हिंदी पट्टी के राज्य में आपसे इस वोटिंग परसेंटेज के हवाले से समझना चाहूं तो क्या संकेत देते हैं?
गरिमा जी, अगर तीनों राज्यों का जिक्र करें और वोटिंग टर्नआउट को देखें तो सचमुच वोटिंग टर्नआउट से तो कोई संकेत नहीं मिलते। दूसरी चीज़ों से संकेत ज़रूर मिल सकते हैं, लेकिन वोटिंग टर्नआउट से कोई संकेत नहीं है। मामूली
Rahul Rahul.
तन के साथ मन को जगाओ वी गार्ड वाटर हीटर्स के संग। We guard.
सी बढ़त राजस्थान में, मामूली सी बढ़त मध्य प्रदेश में और मामूली गिरावट छत्तीसगढ़ में। आमूमन एक धारणा बन गई थी कि अगर बढ़ता हुआ टर्नआउट एक एंटी इनकम्बेंसी की ओर सूचित करता है, मतलब ये लगता है कि अगर लोग ज़्यादा संख्या में वोट देने आ रहे हैं तो सरकार को हराना चाहते हैं और नई सरकार लाना चाहते हैं, ये धारणा बनी हुई है। और मैं कहता हूँ ये बिल्कुल गलत धारणा है, क्योंकि अगर आंकड़ों के नज़रिए से देखेंगे तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, अन्य राज्यों का भी अगर हम जिक्र करें तो तमाम चुनाव में हमने देखा टर्नआउट बढ़ता है, लेकिन सरकारें दोबारा जीतती भी है और हारती भी हैं। और इसका ठीक विपरीत भी होता रहा है कि टर्नआउट घटा है लेकिन सरकारें दोबारा जीत के आती है और सरकारें हारती भी हैं। कोई सीधा सीधा संबंध नहीं होता है टर्नआउट का चुनाव के नतीजों से या, या आप कहें ट्रेंड से। और खासकर इस बार के जो तीन राज्यों का आप जिक्र कर रही हैं, तीनों में टर्नआउट मैं तो कहूँगा लगभग उतने ही हैं जितने पहले थे।
तकरीबन उतना ही है, पिछहत्तर से छिहत्तर फीसदी।
एक दो परसेंट का ऊपर नीचे होना तो कोई मामू, मामूली बात है।
हाँ हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल मामूली बात है, उतनी उतना ही टर्नआउट है। तो इससे कोई बड़े मायने कम से कम मैं तो नहीं निकाल रहा हूँ।
हम्म कोई ऐसा संकेत राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में जो पकड़ में आया हो और जिससे समझ में आता हो कि तीन दिसंबर कांग्रेस छूमंतर होगी या फिर bjp के लिए पेचीदगियां और बढ़ेंगी क्योंकि अगले साल लोकसभा के चुनाव में भी जाना है?
देखिए, मुझे लगता है अभी भी मैं जो पिछले महीने दो महीने से चर्चाएं हो रही हैं और जो कुछ भी हम ट्रैक करते रहे उसके हिसाब से मुझे लगता है छत्तीसगढ़ अभी भी कांग्रेस के लिए काफ़ी एक तरह से कॉन्फिडेंट है congress छत्तीसगढ़ में।
इजी।
bjp की बात करें तो मुझे लगता है राजस्थान में उनकी जीत होनी चाहिए या वो आगे दिखते हैं मुझे। मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो मध्य प्रदेश में चुनावी मुकाबला बहुत कड़ा मुझे दिखाई पड़ता है, दोनों पार्टियों के बीच में कांटे का मुकाबला दिखता है। लेकिन ये टर्नआउट से के एनालिसिस से मैं नहीं बता रहा, लेकिन जो दूसरी चीज़ों से और संकेत मिलते हैं, मुझे लगता है यही संकेत अभी तीनों राज्य में कम से कम मेरी समझ यही कह रही है।
हम्म।
राजस्थान bjp मजबूत दिखती है, छत्तीसगढ़ congress मजबूत दिखती है और मध्य प्रदेश में बड़ा कांटे का मुकाबला होता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
लेकिन इसकी वजह अगर मैं संजय जी आपसे समझूं, राजस्थान में bjp तो इसलिए क्या मुफीद सिचुएशन में दिख रही है कि क्योंकि रिवाज है, चला आ रहा है पिछले तीस सालों से, भैरव सिंह शेखावत के जमाने से, फिर vasundhra raje, ashok gehlot, vasundhra raje, ashok gehlot, तो इस दफा bjp का दिखता है कि रिवाज नहीं बदलते हुए। लेकिन मध्य प्रदेश में shivraj singh chauhan के बारे में कहा जा रहा था कि नाराजगी नहीं है लेकिन एक फटीग है, उसके बावजूद कांटे की टक्कर और congress वहां कड़ा मुकाबला दे पाने में अगर नाकाम दिख रही है तो क्यों?
देखिए, अगर राजस्थान में मुझे bjp आगे दिख रही है उसकी ये वजह नहीं है कि वहाँ एक रिवाज है।
हम्म।
अगर ये रिवाज के ही का ही कोई मानना होता तब तो एक तरह से वोटर भी बड़े डॉर्मेंट हो जाते, चुनाव ही ना कराएं क्योंकि रिवाज ही यही है। रिवाज के कारण नहीं, और कई ऐसे संकेत हैं। मुझे लगता है congress की जो जो सेवन गारंटीज है जिसके भरोसे वो चुनाव लड़ रहे हैं और जो तमाम स्कीम्स है, मेरी समझ से congress के स्कीम थोड़े देर से आए और bjp ने दो मुद्दों को एक हथियार बनाया राजस्थान में, लॉ एंड ऑर्डर का मुद्दा और जो ये जो रिक्रूटमेंट में जो तमाम सरकारी नौकरियों के एग्जाम्स में क्वेश्चन पेपर लीक हुए, तो इस वजह से congress को वो घेरने में कई काफ़ी हद तक सफल हुई है।
हम्म।
bjp congress के स्कीम्स तो आए, अच्छे स्कीम्स हैं, लोग उसको उस, उसकी सराहना करते हैं, लेकिन ये स्कीम थोड़े देर से आए, पहुंचे नहीं है लोगों तक ये बात, या लोगों को उतना फायदा नहीं पहुंचा। इससे congress के समर्थन में लोगों का वोट गोलबंद नहीं हो पाया है राजस्थान में जितना होना चाहिए, जितनी ज़रूरत है congress को जीत दर्ज करने के लिए राजस्थान में। इस वजह से मुझे लगता है bjp आगे मुझे दिखती है, मुझे लगता है bjp को एज है।
जी।
अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में पहले तो congress बहुत आगे दिखाई पड़ती थी, लेकिन पिछले दो तीन महीनों में मुझे लगा ये नैरो डाउन होने लगा, क्योंकि अगर कैंपेन को देखें तो shivraj singh chauhan जब bjp की तरफ से इशारा मिलने लगा कि shivraj singh chauhan को उन्होंने चीफ मिनिस्टर के चेहरे के रूप में प्रोजेक्ट नहीं किया, तो उन्होंने बहुत एग्रेसिव कैंपेन किया है।
हम्म।
उनके एक दो स्कीम्स, खासकर लाडली बहना स्कीम बहुत पॉपुलर है और वो महिलाओं के बीच में पॉपुलर है और महिला वोटरों की तादाद लगभग उतनी होती है जितनी पुरुषों की है, तो महिलाओं का वोट थोड़ा टिल्ट, उन टिल्ट होता हुआ दिखता है bjp की तरफ, तो bjp वहां चुनावी मैदान में congress के सामने डटी हुई है।
और उसको बढ़ाने की भी बात कह दी।
congress टिकट बंटवारे में उन्होंने कुछ, मुझे लगता है कुछ मिस्टेक्स हुए और जितना एग्रेसिव कैंपेन congress की तरफ से होना चाहिए था, मैं कहूँगा कंप्लेसेंसी आई congress के चुनाव कैंपेन में, कम से कम मुझे ऐसा लगा, क्योंकि बड़े समय से मान बैठे थे congress के नेता कि वो चुनाव जीत रहे हैं, बल्कि वो आंकड़े देते थे, 160 150 का आंकड़ा बार-बार देते थे।
हम्म हम्म उनको ये लगा, congress को ये लगा संजय जी कि हाँ हम्म हम्म।
This video is sponsored by V-Guard.